हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का Ashish Singh lecture की इस लाइव स्ट्रीमिंग में, लेटेस्ट लाइव स्ट्रीमिंग में। My self Renu Gehlot और हम लोग आज diagram special class chapter number second। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। आज की क्लास में हम लोग चैप्टर नंबर सेकंड के डायग्राम्स बनाने सीखेंगे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बोर्ड्स के लिए और कहीं ना कहीं डायग्राम तो क्वेश्चन में आता ही आता है। मतलब आप जब आपके प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन देखोगे, जिस भी बोर्ड से आप हो, आपको कहीं ना कहीं हर क्वेश्चन में डायग्राम मिलेगा बोर्ड के क्वेश्चन में। क्लियर है? तो इसीलिए आपको आज डायग्राम बनाना सिखाया जाएगा इस क्लास के अंदर। तो देखो चैप्टर नंबर सेकंड और स्पेशली क्लास है आपकी, आप बोल सकते हो स्पेशल क्लास है फॉर डायग्राम, ताकि आप आपका सपना देखो। मैंने जिस दिन से क्लास स्टार्ट करी थी, डे वन से मैंने बोला था, अगर हम लोग बोर्ड के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमें 100 आउट ऑफ 100 सोच के ही चलना है। हम 1% रिस्क नहीं लेंगे कि हमारा आधा नंबर भी कटे। हम पूरा ट्राई करेंगे कि हमारे 100 आउट ऑफ 100 आए बोर्ड में, चाहे उसके लिए हमको कितनी ही मेहनत करनी पड़े, अलग से हमें कितनी एक्स्ट्रा क्लास लगानी पड़े, डायग्राम बनाना सीखना पड़े, डायग्राम के लिए बहुत प्रैक्टिस करनी पड़े, सब करेंगे हम लोग। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं स्पेशल क्लास जो किसकी है आपकी, डायग्राम्स की। चलो तो सबसे पहले चैप्टर का नेम क्या है? चैप्टर का नेम है sexual reproduction in flowering plant, पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन। तो पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन है तो ऑब्वियसली बात है सबसे बेटा पहला डायग्राम किसका आएगा बेटा? सबसे पहला डायग्राम आएगा आपका फ्लावर का, पुष्प का। देखो 99% चांस है कि ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि ये 10th class से आ रहा है, ये कभी नहीं पूछा जाएगा। बट फिर भी हम लोग एक बार इसको ट्राई कर लेंगे, बना लेंगे। बाकी 99% चांस है कि ये क्वेश्चन आएगा ही नहीं। आएगा क्या क्वेश्चन वो मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है। आएगा क्या क्वेश्चन, फिक्स है क्वेश्चन वहीं से आएगा, ठीक है। बट फिर भी सीख लेते हैं, 5 मिनट लगेंगे। और मैं आपको बता रही हूँ ना, आप लोगों को प्रैक्टिस भी करनी होगी। देखो एक दिन में एक क्लास में, मतलब क्लास में अभी सीखा आपने, आप घर पे ट्राई करोगे, आपका डायग्राम जल्दी नहीं बनेगा। एग्जाम में आपको डायग्राम बनाना है। कैसा डायग्राम बनाना है? सुंदर डायग्राम बनाना है। ऐसा नहीं है कि गंदा सा डायग्राम बना दिया। डायग्राम अट्रैक्टिव होना चाहिए। डायग्राम ऐसा होना चाहिए कि एग्जामिनर आपके क्वेश्चन की थ्योरी को देखे ही ना। क्लियर है? उसको लगना चाहिए डायग्राम इतना सुंदर बनाया, इतना अच्छा लेबल किया है, तो बच्चे ने क्या ही गलत लिखा होगा। क्लियर?
तो डायग्राम आपकी कॉपी, मतलब डायग्राम आपको बनाने हैं सुंदरता से, ठीक है। और ये कैसे आएंगे? प्रैक्टिस से आएंगे। मैं आपको बनाना सिखाऊंगी आज, और जब आप उसको कंटिन्यूसली लगातार अपने हाथ से प्रैक्टिस करोगे तब जाकर आप एग्जाम में वो डायग्राम 2 से 3 मिनट में बना पाओगे विथ किसके, बताओ आप लोग बताओगे? वो बिल्कुल साफ सुथरा डायग्राम और विथ लेबलिंग। क्लियर है? देखो जनरली बच्चे क्या करते हैं डायग्राम्स के अंदर, जो डायग्राम वाले क्वेश्चन होते हैं या फिर डायरेक्ट 2 मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है कि डायग्राम बनाओ। अब बच्चे उसमें डायग्राम तो बना देते हैं, उसको लेबल नहीं करते हैं कि कौन से पार्ट को हम क्या बोलते हैं। तो वो लेबलिंग मस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है आपको, किसके लिए लिखा हुआ है, ये कार्पल है। अब ये कार्पल के पार्ट है तो ये लेबलिंग है, इसको बोलते हैं लेबलिंग। अब लेबलिंग मस्ट होती है। बच्चे क्या करते हैं, डायग्राम बना देते हैं, लेबलिंग नहीं करते हैं। तो पहला डायग्राम बहुत नीट एंड क्लीन बनाना है, सेकंड उसकी लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन दोनों रूल को अगर फॉलो करेंगे तो हमारा डायग्राम इतना ब्यूटीफुल होगा कि कोई भी एग्जामिनर, मतलब एग्जामिनर इतना खुश हो जाएगा कि वो आपको अच्छे नंबर देगा, ठीक है। देखो ये डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी हम ट्राई करते हैं। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे थैलेमस। क्या बनाएंगे हम लोग? थैलेमस बनाएंगे, ठीक है। ग्रीन कलर से बनाते हैं थैलेमस। ये क्या है आपका थैलेमस। कुछ नहीं करना, ऊपर सी बनाना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे कर देना है, बस ये बन गया थैलेमस, ठीक है। फिर इसमें कलर फिल कर दो। अब मेरे पास तो ऑप्शन है कलर फिल करने का, तो इसलिए कर रही हूं मैं, ठीक है। अब कलर फिल करने से पहले हम इसकी लीव्स बना लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके ऊपर ही आपकी लीव्स हैं, तो लीव्स बना लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। लीव्स बना लेते हैं। क्लियर है लीव्स? कुछ नहीं करना, एक लीफ इधर बनानी है, एक इधर बनानी है और एक ऊपर बनानी है। अब चाहो तो आप इसमें कलर फिल कर सकते हो और चाहो तो नहीं कर सकते हो। आप जिस अकॉर्डिंग चाहते हो डायग्राम को उस अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। अगर आप चाहते हो इसके अंदर कलर फिल करना तो आप कलर फिल कर सकते हो, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर किया गया है। हम लोग ट्राई करेंगे कि हम लोग अच्छा डायग्राम बनाएं ताकि एग्जामिनर, बट आप एग्जाम में कलर नहीं भर सकते हो, मतलब एग्जाम में आप लोग कलर भरने नहीं बैठ जाना, ठीक है, पता चले सारा टाइम निकल जाएगा वहीं। एक 2 नंबर के डायग्राम के चक्कर में या आपने पूरा 80 नंबर का पेपर छोड़ दिया, नहीं, ऐसी गलती नहीं करना। एग्जाम में कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी, सो don't worry. जब टाइम आएगा मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको क्या करना चाहिए, किस तरीके से आपको टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए। और टाइम मैनेजमेंट करना आपको अभी से सीखना होगा, तभी आप जाकर आगे अच्छे से टाइम मैनेज कर पाओगे। क्लियर? ठीक है, ये थोड़ा सा टेढ़ा लग रहा है क्योंकि ये थोड़ा सा इधर शिफ्ट हुआ हुआ लग रहा है, बट कोई ना, ये डायग्राम नहीं आने वाला आपके एग्जाम में, ठीक है, सो don't worry. But सुंदर बनाना है इसको, तो देखो थैलेमस को बड़ा कर लेंगे हम, ठीक है। अब सिंपल सी बात है कि इसके अंदर क्या बनाना है हमको, इसके अंदर हमको बनाना है स्टिग्मा। ये बनाया हमने स्टिग्मा, ये हमने बनाया आपके परागकण बनाने हैं, सॉरी परागकण नहीं बनाने हैं, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट बनाना है, ठीक है। फिर बच रहा है आपका एक और पार्ट, वो कौन सा है? ये ग्रीन वाला पार्ट है। देखो सिंपल सा लिखा है, ये क्या है? कार्पल है या स्त्री केसर है, स्त्री केसर। ये पुंकेसर है, ये आपके क्या है? दल है। ये क्या है? बाह्य दल है। और ये क्या है? पुष्पासन है। ये डायग्राम नहीं आने वाला है, याद रखना, ये डायग्राम नहीं आएगा एग्जाम में, बट हम बना रहे हैं। नेक्स्ट क्या है? पुंकेसर का डायग्राम बनाना है, ठीक है। पुंकेसर का आपको आना चाहिए डायग्राम बनाना, कुछ नहीं करना। पुंकेसर के डायग्राम में आपको ऐसे गोला बनाना है, गोला बनाना है, उसके बीच में ऐसे डंडी खींचनी है और ऐसे डंडी कर देनी है। वापस देखो, गोला बनाना है, क्या करना है? गोला अंडाकार बनाना है, उसके बीच में एक लाइन खींचनी है, वो भी टेढ़ी, ऐसे गोला बनाना है, ऐसी लाइन खींचनी है और ऐसे कर देना है, ठीक है। और यही लाइन बड़ी खींचनी है, तो आपका क्या बन जाएगा? पुंकेसर। लेबलिंग मस्ट है, तो हर डायग्राम की हम लेबलिंग करेंगे। ये होता है आपका ये है आपका परागकोश और ये क्या है आपका तंतु, ठीक है। जायांग की बात करते हैं स्त्री केसर के डायग्राम की। सबसे पहले क्या करना है, सी बनाना है उल्टा, ये सी बनाया, फिर इसके ऐसे करना है दोनों तरफ, फिर इसको सीधा नीचे ले जाना है, एक ट्यूब बनानी है और नीचे आपको क्या करना है, डायग्राम छोटा बन गया देखो। सबसे पहले सी बनाना है, ठीक है, सी बना दिया, उस सी के दोनों तरफ ऐसे करना है और एक डंडी बनानी है, सिंपल सा, ये डंडी बना दी। फिर नीचे यहाँ पर क्या बनाना है, अंडाशय बनाना है, मतलब एक गोल सी संरचना बनानी है, उसको क्या बोल दिया, अंडाशय। और बीजांड नहीं बनाने हैं, आप यहाँ पर इस प्रकार से बना सकते हो अभी, ठीक है। ये क्या हो गया, वतिकाग्र, ये वाला वृत्तिका, ये पूरा अंडाशय और उसके अंदर क्या है, बीजांड। ये डायग्राम तो ऐसे ही है, हम ऐसे बनाने सीखने जा रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है आपका सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम इस चैप्टर का, परागकोश की अनुप्रस्थ काट। क्या आता है डायग्राम, परागकोश की अनुप्रस्थ काट का डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है। देखो आपकी ncert में 3 डायग्राम दे रखे हैं, आपकी ncert में 3 डायग्राम दे रखे हैं ये, ठीक है। ये 3 डायग्राम आपकी ncert के अंदर दे रखे हैं। ये है परागकोश की अनुप्रस्थ काट का डायग्राम, ये है आपका परागकोश की भित्तियों का डायग्राम। अगर आपको बोले एग्जाम में कि परागकोश के अंदर भित्ति समझाइए, तो भित्तियों को प्रदर्शित करते हुए क्या लिखा है, भित्ति को प्रदर्शित करते हुए एक लघु बीजाणु का विस्तारित परिदृश्य और एक स्फुटित परागकोश। तो देखो ये क्या है, परागकोश की अनुप्रस्थ काट, भित्तियों को प्रदर्शित करती हुई लघु बीजाणु धानी, और ये है परिपक्व, एक परिपक्व स्फुटित परागकोश। जब परागकोश परिपक्व हो जाता है तो उसमें स्फुटन किस प्रकार से होता है, तो ये डायग्राम बनाना सीखेंगे हम लोग। ये तीनों ही डायग्राम मोस्ट मोस्ट, आप इस पे 5 टाइम स्टार लगा सकते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो बनाते हैं डायग्राम।
सबसे पहले अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन बोला जाए, ध्यान से सुनो, अगर सबसे पहले आपको क्वेश्चन बोला जाए परागकोश की अनुप्रस्थ काट का डायग्राम बनाओ, तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले क्या बनाना है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए, परागकोश की अनुप्रस्थ काट का डायग्राम बनाना है। तो पहले आपको पुंकेसर बनाना है, फिर इस पुंकेसर में इसको जूम करके शो करना है कि जब आप इसकी काट काटोगे तो आपको कैसा दिखाई देगा। डायग्राम ग्रीन कलर का है तो हम लोग ट्राई करेंगे कि ग्रीन कलर का डायग्राम बने। पहले हम लोग डायग्राम को देखेंगे। देखो जब आप डायग्राम को देख रहे हो तो आपको देखो 4 सी दिख रहे हैं, एक सी ऐसे, एक सी ऐसे, एक सी ऐसे और एक सी ऐसे। ठीक है, स्टार्टिंग में आपको ऐसे ही सीखना पड़ेगा, बट जब आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कर लोगे टिप्स पे याद हो जाएगा। तो 4 आपको इसके अंदर सी दिख रहे हैं, फिर इन सी को ऐसे मिलाना है आपको, ऊपर वाले सी को ऐसे मिलाना है, इस वाले को ऐसे मिलाना है और इसके अंदर तो ऐसे मिलाना है। ठीक है, क्लियर है? सिंपल सा देखो, बस क्या करने हैं, 4 सी बनाने हैं, 1 1 2 3 और 4 सी बनाने हैं। ऊपर वाले सी को सीधा जोड़ना है, ऊपर वाले सी को सीधा जोड़ना है, बीच वाले सी को ऐसे ऐसे जोड़ना है। ठीक है, एक, ठीक है, और फिर इसके बाद में इसको भी ऐसे जोड़ना है। अब ये जो नीचे वाला है इसको ऊपर ले जाकर ऐसे जोड़ना है। देखो सेम डायग्राम बना है एज it is. इसमें क्या है, इस डायग्राम में देखो एक ये सी है, एक ये सी है, एक ये सी है, एक सी है। सीधे ऊपर वाले सी को सीधा जोड़ा, यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ हमने मोड़ कर जोड़ा इनको, और यहाँ पर हमने इसको ऐसे जोड़ा। अब देखो नेक्स्ट इसके अंदर लाइनिंग गिनो, देखो जूम करेंगे ना तो हमको सब दिखेगा। दिख रहा है आप लोगों को? मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है, अच्छे से सीखो। तो इसको जब आप जूम करोगे तो आपको क्या दिख रही है, कितनी लेयर्स दिख रही है, 1 2 3। तो आपको ऐसी 3 लेयर बनानी है, ऐसी 3 लेयर बनानी है, तो 3 लेयर बना दो ऐसी, सुंदर सुंदर बनानी है, साफ साफ बनानी है, बीच में घिचपिच नहीं करना है और ट्राई करना है कि मिटाने की जरूरत ना पड़े, ऐसे कोशिश करो। मैं भी ऐसे ही ट्राई कर रही हूं। टोटल 3 लेयर होनी चाहिए, तो 2 तो हो गई हमारे पास में, एक और बनानी है हमको, ये लास्ट वन बना दी हमने।
ये मिक्स हो गई यहाँ पर, बट ट्राई करना है आप लोगों को कि ये मिक्स ना हो और आपका डायग्राम सुंदर से भी बहुत सुंदर दिखे। ठीक है, 3 लेयर हो गई यहाँ पर। अब देखो उसके बाद डायग्राम के अंदर जाओ, डायग्राम के अंदर आप देखोगे आपको ये रिंग दिख रही है, दो, यहाँ पर दो रिंग दिख रही है, तो ये रिंग बनानी है आपको। अब यहाँ पर हम रिंग येलो कलर से बनाएंगे, ठीक है ना। ये एक और ये दूसरी, क्लियर। अब यहाँ पर भी बनानी है, ठीक है। अब आपको तो ये पता होगा ना बेटा ये रिंग को हम क्या बोलते हैं, क्योंकि आप लोगों ने तो ये चैप्टर पढ़ लिया है। बताओ एक परागकोश के अंदर कितनी लघु बीजाणुधानी होती है? बताओ मुझे, एक परागकोश में कितनी लघु बीजाणुधानी होती है? 4 लघु बीजाणुधानी होती है, नहीं होती है? देखो डायग्राम पे आ जाओ, 3 लेयर है, डायग्राम पे आ जाओ, 3 लेयर है, बीच में 2 रिंग है और ये एक बड़ी रिंग है। बस बन गया आपका डायग्राम, बन गया आपका डायग्राम। लेबलिंग करनी है, इसको हम क्या बोलते हैं? योजी बोलते हैं। इसी योजी से क्या मिलता है? पोषण मिलता है इन सबको। सबसे बाहर की तरफ कौन सी परत होती है? बाह्य परत। फिर इसके अंदर कौन सी लेयर होती है? इसके अंदर आपकी एंडोथीशियम होती है, अंतस्त्वचा। इसको आप बाह्य त्वचा भी बोल सकते हो, इसको आप बोलो अंतस्त्वचा। फिर बीच में मिडिल लेयर, तो ये है आपकी मिडिल लेयर, मध्य परत। फिर कौन सी लेयर आती है? टेपिटम, तो ये है आपकी टेपिटम। और उसके अंदर क्या होता है? ये है आपका बीजाणुजन उत्तक। यही बीजाणुजन उत्तक क्या बनाएगा? लघु बीजाणु मातृ कोशिका।
क्लियर? बताओ डायग्राम आया समझ में? बिल्कुल सिंपल इजी वे में डायग्राम बनाया है। क्या करा है, 3 रिंग, सबसे पहले 4 सी बनाए, सबसे पहले वापस देख लो इधर, सबसे पहले 4 सी बनाए, ऐसे जोड़ दिया, इनको ऐसे जोड़ा हमने और इसको हमने ऐसे जोड़ा, बीच में ऐसे ही हमने 3 लेयर बना दी। फिर उसके बाद में 2 रिंग, सब जगह सारे चारों तरफ 2 रिंग बना दी और बीच में एक रिंग बना दी, इसको हमने योजी बोला और बाकी हमने लेयर्स के हिसाब से लेबलिंग कर दी। बताओ यस या नो? अब हमारे डायग्राम पे आते हैं। हमारे डायग्राम में आप देखो सेकंड क्या है, उसकी भित्तियों का डायग्राम। अब इसने क्या करा, उसको जूम करके बता दिया। क्या करा, यहां वाले परत को ऐसे ही चारों तरफ अरेंजमेंट होगा, तो इसने एक को जूम करके बता दिया है, इसने इस एक को जूम करके बता दिया है कि यहाँ पर भित्तियों का अरेंजमेंट इस प्रकार है। तो इसको हम नेक्स्ट स्लाइड पे समझेंगे, ठीक है। तो अगर आपको बोले कि परागकोश के परिपक्व परागकोश के अनुप्रस्थ काट बनाओ तो ये बनाना है, ये बनाना है। फिर बोले उसकी भित्तियों के बारे में बताओ तो ये, ये और उसके बाद में थर्ड नंबर पर ये बनाना है, ठीक है। अब देखो वहां पर उसने उसको जूम किया है तो मैं यहाँ पर ऐसे जूम कर रही हूँ, ठीक है। ऐसे जूम किया है ना इसने, अपन भी ऐसे जूम करेंगे यहाँ पे, ठीक है। हमने भी एक पराग भित्ति को जूम किया है पिंक कलर से कि एक पराग भित्ति कैसी दिखती है, इसको हमने निकाल के देखा है। सबसे बाहर की तरफ कौन सी लेयर है? बाह्य त्वचा, सिंगल लेयर होती है। कैसी होती है? Single layer. तो सबसे बाहर की तरफ सी बनाना है और सिंगल लेयर बाह्य त्वचा बनानी है। प्रत्येक में केंद्रक की संख्या कितनी रहेगी? एक एक रहेगी। इसके अंदर की तरफ सिंगल लेयर कौन सी? एंडोथीशियम। तो एंडोथीशियम को हम येलो कलर से बना, नहीं येलो कलर से नहीं बनाएंगे, इस कलर से बनाते हैं। ये आपकी एंडोथीशियम, सबके अंदर एक एक न्यूक्लियस बना दो, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या होती है? मिडल लेयर होती है। मिडल लेयर कैसी होती है? बहुपरतीय होती है, 3 से 4 परतीय होती नहीं होती मध्य परत बहुपरतीय होती है।
ये बहुपरतीय मध्य परत। मध्य परत के अंदर कौन सी लेयर है? टेपिटम की परत है। कैसी होती है? सिंगल लेयर, बट इसके अंदर न्यूक्लियस कैसे होते हैं? बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। ये न्यूक्लियस है इसके अंदर बहुत सारे। सभी परत के अंदर आपको सिर्फ सिंगल न्यूक्लियस दिखेगा, बट इसके अंदर आपको मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, बहुकेंद्रकी होती है। कोशिका द्रव्य कैसा होता है? गाढ़ा होता है। क्लियर है? क्या करती है? पोषण प्रदान करने का कार्य करती है। और सबसे अंदर की तरफ, सबसे अंदर की तरफ आपकी क्या है? सबसे अंदर की तरफ आपकी कोशिकाएं हैं, बीजाणु जन उत्तक की कोशिकाएं। अब अगर इसको लेबलिंग करना हो आपको तो वही सेम लेबलिंग हो जाएगी। सबसे अंदर, सबसे बाहर से करते हैं। ये है आपकी बाह्य त्वचा, फिर अंतस्त्वचा, फिर मध्य परत, टेपिटम, फिर क्या हो जाएगा? बीजाणुजन उत्तक। क्लियर? सिंपल से डायग्राम, बस और कुछ नहीं है ज्यादा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट डायग्राम हमें किसका बनाना है? स्फुटन का बनाना है, स्फुटित परागकोश का डायग्राम। ठीक है, अगर आपको बोले एक परिपक्व स्फुटित परागकोश का, स्फुटन मतलब क्या होगा कि परागकण वहां से बाहर निकल रहे हैं, परागकण वहां से बाहर निकल रहे हैं। तो ये डायग्राम मैं आपको यही बनाना सिखाऊंगी। सिंपल सा सी बनाना है, वही चार सी बनाना है। इसमें ऊपर वाले को जोड़ेंगे तो ऐसे जोड़ेंगे, बीच में ऐसे जोड़ेंगे। पिछले वाले में हमने बिल्कुल उनको सी बनाया और सीधा जोड़ दिया, बट इसमें हमने दोनों सी को कैसे जोड़ा? ऐसे। क्लियर है? ऊपर वाले को ऐसे जोड़ा, साइड वालों को हम जोड़ेंगे ही नहीं, साइड वाले को हम जोड़ेंगे ही नहीं, और नीचे वाले को हम ऐसे जोड़ेंगे। ठीक है, अब सब बाहर की तरफ देखो, आपको एक इस पूरे डायग्राम में देखो बाहर की तरफ आपको क्या दिख रहा है? ये लेयर दिख रही है पिंक कलर की, ये पिंक कलर की लेयर दिख रही है, तो सिंगल लेयर सेल बनानी है।
ठीक है, तो यहाँ पर सिंगल लेयर सेल बनानी है, कुछ नहीं करना, अंदर इसके लाइनिंग करके उसको डिवाइड कर देना है बस। बहुत ही थिन लेयर है और यहाँ पर थोड़ा सा आपको बिग करना है उसको, ठीक है। चलो क्लियर, सेल्स में डिवाइड कर दो इसको, उसमें भी डिवाइड हो रखी है तो हमको भी डिवाइड करना पड़ेगा। स्फुटित परागकोश बनाना है ना हमको, परिपक्व स्फुटित मतलब लघु बीजाणु कैसे बन गए, परागकण में परिवर्तित हो गए। इसके अंदर ग्रीन कलर की ये देखो इतनी मोटी लेयर है, वो बनानी है अब, ठीक है। फिर इनके अंदर ऐसे लाइनिंग खींच दो, और क्या, ऐसे लाइनिंग खींच दो इसके अंदर, थोड़ी ब्यूटीफुल लगेगा ये, क्योंकि उसके अंदर भी आप देखोगे ना लाइनिंग दिखेगी, क्योंकि जैसे ही आपके परागकण लघु बीजाणु परागकण में परिपक्व होते हैं, आपकी स्फुटन कैसे होता है, आपकी बाह्य परत, अंतःत्वचा और मध्य परत फट जाती है, तभी तो आपका स्फुटन होता है। बताओ, यही डायग्राम थोड़ा सा टफ है, बाकी सारे डायग्राम इजी हैं। यही डायग्राम थोड़ा सा टफ है, इसी में आपको प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है, बाकी सारे इजी हैं, ठीक है। अब देखना, चारों तरफ बहुत सारी छोटी छोटी लाइनिंग है, तो आप थोड़ा सा को भी बना ही देते हैं। सिंगल छोटी छोटी कोशिकाएं हैं, क्योंकि क्या हो रहा है ना कि यहाँ पर स्फुटन हो रहा है तो इसका डीनेचुरेशन हो रहा है लेयर्स का।
अब ये लेयर्स आपकी डिजनरेट होंगी तभी तो परागकण बाहर निकलेंगे। क्लियर? अब देखो यहां पर आपको डायग्राम देखो थोड़ा सा, इतना हमने बना लिया, क्लियर है? इतना दिख रहा है आपको, इतना हमने बना लिया। अब क्या करना है, यहाँ पर बहुत सारे परागकण बनाने हैं, बट उससे पहले ये जो बीच वाला एरिया है इसमें आपको सारे में ये कोशिकाएं फिल करनी है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या बनानी है, कोशिकाएं बनानी है। एक सेकेंड, थोड़ा इसको पतला कर मार्कर, थोड़ा लाइट। यहाँ पर बहुत सारी कोशिकाएं बनानी है, ठीक है। अब यहाँ पर आप बना दो बहुत सारे परागकण बिखरे हुए, बस ये बन गया आपका डायग्राम, और कुछ नहीं करना आपको। यहाँ पर परागकण थोड़े पास पास बना देना, ठीक है। यहाँ पर परागकण थोड़े पास पास बना देना। क्लियर? ये बन गया आपका डायग्राम। लेबलिंग कुछ खास नहीं करनी है इसके अंदर, सिर्फ आपको देखो एक ही लेबलिंग करी हुई है, परागकण, बस। डायग्राम वापस शॉर्ट कर देते हैं ताकि आप लोगों के लिए दोनों ही सिमिलर लगे आपको। बना लोगे बेटा, प्रैक्टिस करोगे तभी आएगा, बिना प्रैक्टिस के नहीं आएगा। प्रैक्टिस करोगे तभी सुंदर डायग्राम बना पाओगे। अब आता है आपका डायग्राम परागकण या फिर नर युग्मकोद्भिद का संरचना, ठीक है। जरूरी नहीं है एग्जामिनर बोलेगा आपको कि परागकण का डायग्राम बनाओ, एग्जामिनर बोल सकता है नर युग्मकोद्भिद का नामांकित चित्र बनाओ, तब भी आपको यही डायग्राम बनाना है। सिंपल सा देखो, सबसे बाहर की तरफ दो परतें होती है परागकण के चारों तरफ। परागकण के चारों तरफ दो परतें होती है। बाह्य परत को हम क्या बोलते हैं? बाह्य चोल बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं? एक्साइन बोलते हैं। तो सबसे बाह्य परत हो गई है, बाह्य चोल बोलो इसको। और ये जो अंदर की तरफ है अंतःचोल। बाह्य चोल को हम क्या बोलते हैं? एक्साइन बोलते हैं। इसको हम इंटाइन बोलते हैं। ठीक है, बाह्य परत किसकी बनी है? स्पोरोपोलेनिन की बनी है। इसी के कारण परागकण जीवाश्म के रूप में भी प्रिजर्व रहता है। अंतःपरत किसकी बनी है? पेक्टोसेल्यूलोज की बनी है। अब अंतःपरत के अंदर वह स्थान जहां पर क्या नहीं मिल रहा है, अंतःपरत का वह स्थान जहां पर आपकी बाह्य परत नहीं मिलती उसे हम जर्म पोर कहते हैं, उसे हम जर्म पोर कहते हैं। क्लियर? तो ये क्या है? जनन छिद्र। जनन छिद्र, इसी जनन छिद्र से पराग नली का निर्माण होता है। अब परिपक्व पराग कोश में दो कोशिकाएं होती है, एक बड़ी कोशिका और एक छोटी कोशिका। बड़ी कोशिका को हम क्या बोलते हैं? बड़ी कोशिका को हम कायिक कोशिका बोलते हैं। और छोटी कोशिका को हमने क्या बोला? जनन कोशिका। ये हो गई छोटी कोशिका, इसको हमने बोला जनन कोशिका। इसी के में समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप नर युग्मक बनेगा और इसको हमने बोला कायिक कोशिका। तो ये आपका डायग्राम होता है किसका? पराग। या तो आपको देखो जरूरी नहीं है, एग्जामिनर चाहेगा कि वो आपको कंफ्यूज करे, क्वेश्चन पेपर बुक में से बनेगा, डायग्राम बुक में से आएगा। बट अगर आपने इन दोनों को नामों को नहीं समझा तो एग्जामिनर ने मान लो नर युग्मकोद्भिद से दे दिया तो आप लोग बना ही नहीं पाओगे डायग्राम। आपको पता होना चाहिए परागकण ही नर युग्मकोद्भिद होता है। क्लियर? अब इसके बाद देखो एक और डायग्राम है, परागकण नर युग्मक की संरचना है विकास के विभिन्न, मतलब पराग कण की या फिर नर युग्मकोद्भिद के विकास के चरण बताने हैं आपको, नर युग्मकोद्भिद के विकास के चरण बताने हैं। तो सबसे पहले आपका क्या होता है? परागकण होता है, समझना, परागकण होता है, उसमें जनन छिद्र वगैरह सब होंगे, बट इसमें सिर्फ एक ही कोशिका होती है और बीच में एक केंद्रक होता है। क्लियर है? अब इसमें क्या होता है? असमान विभाजन होता है और दो कोशिकाएं बनती है, एक बड़ी कोशिका और एक छोटी कोशिका। बड़ी कोशिका को कायिक कोशिका बोला, छोटी कोशिका को जनन कोशिका बोला।
बताओ। तो ये क्या है आपका, ये बता रहे हैं development of pollen grain. Development कैसे होता है, जो परागकण का निर्माण होता है डायरेक्ट उसमें दो कोशिकाएं नहीं होती है। परागकण में हमने बात करी दो कोशिकाएं, बट डायरेक्ट उसमें दो कोशिकाएं नहीं होती है। क्लियर है? तो सबसे पहले एक कोशिका ही रहती है, सिंगल सेल ही रहती है, ठीक है। डायग्राम में वही लेबलिंग करनी है, ये एक्साइन हो गया, ये इंटाइन हो गया, जंपोर हो गया, ठीक है, और यहां पर इसको करना है न्यूक्लियस। फिर इसमें क्या होगा, डिवीजन होगा, दो कोशिकाएं बनेगी, एक क्या है जनन कोशिका और एक वेजिटेटिव सेल, ठीक है। फिर धीरे धीरे क्या होगा, यहाँ पर आप देखोगे क्या बन रही है, धीरे धीरे वैक्यूल बन रही है, या फिर धीरे धीरे क्या बनेगी, यहाँ पर परागनली बनेगी। तो यहाँ पर जनन छिद्र होगा, यहाँ पर मान लो जनन छिद्र है, ये रहा जनन छिद्र, ये जनन छिद्र है, इस जनन छिद्र से क्या बनेगी, परागनली। अब देखो मैंने बताया था कुछ पादप ऐसे होते हैं जिसमें परागकण द्विकोशिकीय अवस्था में ही झड़ जाते हैं, और कुछ पादप ऐसे होते हैं जिसमें त्रिकोशिकीय अवस्था में परागकण झड़ते हैं, ठीक है। अब जो पादप द्विकोशिकीय अवस्था में जिनके परागकण झड़ते हैं तो उसमें त्रिकोशिकीय अवस्था कब आती है, जब परागनली का निर्माण होता है उस समय। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जन्म पोरे ये आगे की तरफ वृद्धि करेगी, और फिर एट the end क्या होगा, आपका परागकण बन जाएगा, परागकण में परागनली बन जाएगी। अभी तो मैंने बताई इतनी सी परागनली बनी है, ठीक है। मान लो चलो यहाँ पर दो नरयुग्मक बन ही गए अपने, ठीक है। ये पोलन ट्यूब बन रही है, इस पोलन ट्यूब में आप देखोगे आगे क्या रहेगी आपकी, हमेशा कायिक कोशिका, और पीछे पीछे दो नर युग्मक की दो नर युग्मक आएंगे, ठीक है। ये डायग्राम रहा। अगर आपसे पूछे परागकण के परिवर्तन, मतलब परागकण के विकास की या फिर डेवलपमेंट की बनानी है, तो आपको ये 4 डायग्राम ही बनाने हैं बस, जो मैंने आपको सिखाया है बस, और कुछ नहीं बनाना है। मेल पार्ट कंप्लीट होता है। अब हम बात करते हैं फीमेल पार्ट की। सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम आता है एनाट्रोपस बीजांड, मोस्ट इंपॉर्टेंट। जैसे आपको बताया था मेल फ्लावर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट थे ये तीनों डायग्राम, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर इंपॉर्टेंट है आपका बीजांड और भ्रूण कोश, ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आएंगे तो क्वेश्चन यहीं से आएंगे। बीजांड का डायग्राम बहुत सिंपल, बच्चों को लगता है हार्ड है, कुछ नहीं, बीच में क्या बनाना है, बीच में बनाना है आपको बीजांड काय, ठीक है। अब ये आपको एक मैच्योर बीजांड दे रखा है जिसके अंदर भ्रूण कोश डेवलप है। क्लियर है? देखो अब इसके चारों तरफ क्या बनाने हैं, अध्यावरण। तो सबसे पहले आपको एक गोला बनाना है, फिर यहां से लेना है और इसको यहां पर ले जाना है, ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है, ठीक है। फिर एक और आउटलाइन करनी है। अब इस आउटलाइन को इससे मिलाना नहीं है, इसको सीधा ले जाना है ऐसे, और यहां से एक डंडी निकालनी, उसको यहां लाना है। समझो बात को, देखो इधर समझो। ये बना लिया एक आपने अंडाकार संरचना, इसके चारों तरफ ऐसे आपने आउटलाइन बनाई एक, दूसरी बनाई, दूसरी को आप यहां पर ले जाकर जोड़ोगे नहीं, ऐसे बना दोगे उसको, ठीक है। और ये नीचे किससे जुड़ा रहेगा आपका, ये नीचे जुड़ा रहेगा आपका अपरा से, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, अगर आपको ये मैच्योर बनाना है तो इसके अंदर आपको भ्रूण कोश बनाना पड़ेगा। ये बना दिया भ्रूण कोश, जरूरी नहीं है इसके अंदर ऐसे बनाओ, ऐसे बना दो। भ्रूण कोश में क्या होता है, तीन कोशिकाएं ऊपर, तीन कोशिकाएं नीचे और दो कोशिकाएं बीच में, ठीक है। अब बारी है इसकी लेबलिंग की। लेबलिंग में आपको क्या करना है, सबसे बाहर की तरफ क्या है, बाह्य अध्यावरण, फिर अंदर की तरफ अंत्य अध्यावरण। यही आगे जाकर बीज चोल बनाएंगे, टेस्टा और टैगमन, ठीक है। फिर ये क्या है, बीजांड वृंत, ये क्या है, अपरा, ये क्या है, फ्यूनिकल, ठीक है। ये हो गया आपका चैलेजा निभाग, निभाग हो गया चैलेजा, इसको बोल दो भ्रूण कोश, क्लियर है। यहां पर बीजांड द्वार, बीजांड द्वार, बस हो गया आपका बीजांड का डायग्राम कंप्लीट। यहां पर बीजांड काय की कोशिकाएं बना दो इसके चारों तरफ, तो यहां पर इसको लिख दो बीजांड काय, बीजांड काय, न्यूसिलस की सेल हो गई। ठीक है, कुछ नहीं करना, सिंपल सा बस ऐसे डायग्राम बन जाएगा। क्या करना है, एक ओवल बनाना है, इसके चारों तरफ आउटलाइन बनानी है, दूसरी आउटलाइन पूरी नहीं बनानी है, ऐसे बनाना है, फिर इसको ऐसे जोड़ देना है, बस बन गया डायग्राम। सो सिंपल। ठीक है, फिर देखो सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम आता है इसका, भ्रूण कोश का डायग्राम। अब एग्जामिनर क्वेश्चन क्या बोलता है, मादा युग्मकोद्भिद का नामांकित चित्र बनाओ। तो मादा युग्मकोद्भिद का नामांकित चित्र बनाओ तो भी आपको यही बनाना है, भ्रूण कोश का नामांकित चित्र बनाओ तो भी आपको यही बनाना है। दोनों सिमिलर है, दोनों एक ही है। ठीक है, कुछ नहीं, ओवल सी सेल बनानी है एक, क्लास में इतनी बार बताया, ओवल सी सेल बनानी है, तीन कोशिकाएं, तीन कोशिकाएं ऊपर, तीन कोशिकाएं नीचे और एक बीच में। ठीक है, और बीच वाली कोशिका कैसी है, बड़ी कोशिका है, तो ये एक बड़ी कोशिका, इसमें केंद्रक कितने हैं, दो केंद्रक हैं। चलो अब लेबलिंग करते हैं बस। ये दोनों क्या है आपकी, सहायक कोशिका। ठीक है, कैसी कोशिका है, इसमें अगुणित कोशिकाएं हैं। ये क्या है आपकी अंड कोशिका, एग सेल, ये भी कैसी है, हिप्लॉइड है, एन है। दोनों आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, अंड समुच्चय। उसके बाद में ये तीनों क्या हैं, प्रतिमुखी कोशिका। कैसी है बेटा, तीनों ही हिप्लॉइड है, प्रतिमुखी कोशिका तीनों ही हिप्लॉइड है, एन। ये क्या है, ध्रुवीय कोशिका। ध्रुवीय कोशिका कैसी है, द्विगुणित है। तो अगर आपसे एमसीक्यू में पूछा जाए इसके अंदर कौन सी कोशिका द्विगुणित है, ध्रुवीय कोशिका द्विगुणित है, दो केंद्रक है, बाकी सारी कोशिकाएं अगुणित है। ये भ्रूणपोष कहां पर प्रेजेंट होता है, बीजांड में। तो अगर आपको बोले मादा युग्मकोद्भिद भ्रूणकोश का नामांकित चित्र बनाओ तो यही बनाना है। अब क्वेश्चन क्या, ये भी आता है एक, मादा युग्मकोद्भिद के, सुनो क्वेश्चन क्या आएगा, मादा युग्मकोद्भिद के विकास के विभिन्न चरण का नामांकित चित्र बनाइए। मतलब मादा युग्मकोद्भिद मतलब भ्रूणपोष का निर्माण कैसे हुआ, आपको पता है गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। डायग्राम देखो, ये रहा, कहाँ गया, आपकी ncert में ये डायग्राम दे रखा है, क्लियर है, ये ncert में डायग्राम दे रखा है आपका। तो यहाँ पर गुरु बीजाणु मातृ कोशिका से क्या बनेगा आपका, ये भ्रूणकोश बनेगा। तो इसके ही डेवलपमेंट की बात करते हैं। सबसे पहले एक सिंगल कोशिका रहेगी, मेगा स्पोर मदर सेल, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। इसके चारों तरफ कोशिकाएं रहेगी। कौन सी कोशिकाएं? बीजांडकाय की कोशिकाएं, ठीक है, ये बीजांडकाय की कोशिकाएं हैं। ये क्या है? बीजांडकाय की कोशिका। और ये क्या है? गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। एक बार लिख रही हूँ, बाकी मैं इसको मेगा स्पोर मदर सेल लिखूंगी। गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। फिर क्या होता है? गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में विभाजन होगा धीरे धीरे। विभाजन के फलस्वरूप डिवीजन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये आपकी मेगा स्पोर मदर सेल ही है। फिर उसके बाद में इसमें फाइनली डिवीजन के फलस्वरूप कितनी कोशिकाएं बनेगी? 4 कोशिकाएं। क्या बन रहे हैं ये? 4 गुरु बीजाणु। क्या बन गए? गुरु बीजाणु। इन चारों में से 3 नष्ट हो जाएंगे बेटा, आप सभी को पता है इन सारे गुरु बीजाणु में से 3 गुरु बीजाणु नष्ट हो जाएंगे। तो ये 3 आपके क्या हो गए? नष्ट हो गए। और ये एक गुरु बीजाणु आगे डेवलप होकर भ्रूण कोश बनाएगा। देखो डायग्राम कहाँ गया, डायग्राम भाग गया, मैंने गलत जगह बना दिया, सॉरी। ये नाम यहाँ पर आपको मादा युग्मकोद्भिद के विकास का डायग्राम है ये, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको ऐसी ओवल सेल बनानी है, उसके चारों तरफ कोशिकाएं बनानी है, बस, और कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना, सिर्फ एक कोशिका बनानी है। फिर उसके बाद में सेकंड बनाओगे, वही ओवल सेल 2 में डिवाइड किया और वही ओवल सेल 4 में डिवाइड किया, 3 नष्ट और एक कोशिका, और इसके चारों तरफ वैसे ही कोशिका बनानी है। बहुत ईजी है, कुछ टफ नहीं है। डायग्राम देखो, ये रहा, ये रहा, कहीं नहीं, ये रहा। ये 3 डायग्राम बना लिए हमने, बीजांडकाय की कोशिकाएं, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, गुरु बीजाणु द्वितीयक और चतुष्क गुरु बीजाणु। इनमें से 3 नष्ट हो जाएंगे। फिर जो एक गुरु बीजाणु बचेगा, क्या बच रहा है? एक गुरु बीजाणु, एक गुरु बीजाणु। अब इसमें क्या होगा? 3 बार समसूत्री विभाजन होगा। तो एक से कितनी कोशिकाएं बनेगी? 2, दो से कितनी बनेगी? 4 बनेगी।
और 4 में विभाजन होगा, समसूत्री कितनी बनेगी? 8। आपको ऐसे ही बनानी है। फिर इसमें क्या होगा? अरेंजमेंट होगा। उसके बाद में अरेंजमेंट होगा, 3 ऊपर चली जाएगी, 3 नीचे चली जाएगी और 2 बीच में रह जाएंगे, ठीक है। और इसको लेबलिंग करनी है, वही लेबलिंग करनी है जो हमने आगे सीखी थी। देखो डायग्राम, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, चारों तरफ बीजांड काय की कोशिका है। गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन प्रारंभ हुआ, 2 कोशिकाएं बन गई, एट the end 4 कोशिकाएं बन गई, 3 नष्ट हो गई, एक भी गुरु बीजाणु बचा। अब इसमें 3 बार समसूत्री विभाजन होगा, पहला तो वहां पर हो गया, 1 से 2 बन गए, दूसरा और तीसरा, और फिर यहाँ पर क्या होता है? अरेंजमेंट होता है सिर्फ। और एट the end क्या होगा? ये आपका पूरा डेवलप हो जाएगा। वहां पर आपको पूरा लेबल करना है इसको, ठीक है। ये कौन सी संरचना है? 7 केंद्रकीय, सॉरी 8 कोशिक, हाँ 7 कोशिकीय 8 केंद्र की संरचना है। मैं खुद ही कंफ्यूज हो जाती हूँ, लिख देती हूँ मैं, 7 कोशिकीय 8 केंद्रकीय संरचना है। फिर ये डायग्राम कंप्लीट होता है। नेक्स्ट डायग्राम क्या आता है? नेक्स्ट डायग्राम आता है परागकण के अंकुरण का नामांकित चित्र बनाओ। तो ये रहा परागकण के अंकुरण का नामांकित चित्र, ठीक है। क्या बनाना है? बिल्कुल सिंपल है, कुछ टफ नहीं है। देखो सिखाऊंगी मैं थोड़ा और, एक सेकंड थिन करना दो इसको। वतिकाग्र बनाया, इस बार हम वतिकाग्र को थिन बना रहे हैं क्योंकि हमको इसके अंदर पोलन ट्यूब दिखानी है, और इस ट्यूब को हम थोड़ा बड़ा बनाएंगे ताकि हम अच्छे से क्या शो कर सके, ताकि हम अच्छे से शो कर सके इसको। देखो इसको डायग्राम पूरा एज it is ऐसा बनाना है हमको, क्लियर है। तो ये डायग्राम वतिकाग्र बना लिया, इसके अंदर बीजांड बनाना है। ये बन गया आपका बीजांड बन गया। इसके अंदर बीजांड के अंदर देखो ये ग्रीन कलर का भ्रूणपोष है, तो भ्रूणकोश बनाओ, 3 बिंदी लगा दो, नीचे 3 ऊपर और 2 बीच में। अब ऊपर से क्या आएंगे बेटा? आपके ऊपर से आएंगे परागकण। तो परागकण कैसे हैं? ये आपके परागकण। अब जरूरी नहीं है कि एक वतिकाग्र पर एक ही परागकण आएगा, एक वतिकाग्र पर बहुत सारे परागकण आएंगे। तो ये हमने दूसरा परागकण भी बना दिया, ये भी परागनली का निर्माण प्रारंभ करेगा और ये वाला परागकण भी परागनली का निर्माण प्रारंभ करेगा। ठीक है, जो परागकण, जो पराग नली पहले बन जाएगी वो पहले पहुंच जाएगी। और पराग नली प्रवेश कहाँ से करेगी? बीजांड द्वार के सिरे से, नीचे की तरफ बीजांड द्वार है, यहाँ से प्रवेश करेगी पराग नली इसके अंदर। तो आपसे पूछेगी परागकण के अंकुरण का नामांकित चित्र बनाइए, तो ये अंकुरण का नामांकित चित्र है कि परागकण बना, यहाँ पर पराग नली बनाई और यहाँ पर बीजांड द्वार से अंदर प्रवेश करा। यहाँ पर क्या होगा प्रेजेंट आपका? यहाँ पर उसमें एक कायिक कोशिका, दो नर युग्मक, ये क्या है? नर युग्मक, और ये कायिक कोशिका, ये नर युग्मक। ठीक है, अब देखो वही आपको इसको वतिकाग्र लिख देना, वतिकाग्र, परागकण, परागनली, वही एक बार नाम याद कर लिए, कभी वापस याद नहीं करने, वही लिखने, बीजांड, बीजांड द्वार, परागनली, लिख दिया परागनली तो क्लियर है। इसको लिख देना भ्रूणकोश। क्लियर? तो बताओ आया समझ में? बिल्कुल सिंपल सा इजी सा डायग्राम है। तो ये थे आपके most important diagram of this chapter. Clear है? तो देखो सबसे पहले हमने फ्लावर का डायग्राम बनाया, ये नहीं पूछा जाएगा कभी भी, फिर भी हमने बनाना सीखा। फिर हमने देखा कि अगर हमको पुंकेसर का डायग्राम बोले तो हम ये बनाएंगे, व्यायांग और स्त्री केसर बोले तो हम ये बनाएंगे। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम आते हैं इस चैप्टर के कि पराग कोश की अनुप्रस्थ काट का डायग्राम बनाओ, तो ये वाला डायग्राम है। तो आप डायरेक्ट ये मत बनाना, आप पहले ये बनाना, फिर इस पराग कोश को जूम करके ये वाला डायग्राम बनाना। फिर अगर आपको बोले कि पराग कण के अंदर भित्ति का, सॉरी पराग कोश में भित्तियों को दर्शाइए, तो सबसे पहले आप ये फर्स्ट बनाना, सेकंड बनाना और ये आपका सेकंड और थर्ड नंबर पे ये बनाना। क्लियर? फिर मैंने आपको बताया पराग कोश में स्फुटन, परिपक्व पराग कोश में स्फुटन का डायग्राम बनाना है तो ये बनाना है। फिर कि पराग कण का डेवलपमेंट कैसे होता है, और अगर आपको बोले कि पराग कण का नामांकित चित्र बनाओ, पराग कण को ही नर युग्मकोद्भिद बोलते हैं, याद रखना। उसके बाद में बीजांड का नामांकित चित्र बनाओ तो आपको ये बनाना है एनाट्रोपस बीजांड। फिर उसके बाद में इंपॉर्टेंट है कि जो मादा युग्मकोद्भिद है भ्रूण कोश का डेवलपमेंट कैसे होता है, तो वो उसकी डेवलपमेंट का डायग्राम ये रहा, ये मैंने आपको सिखा दिया। ये लाइन वाइज चल रहा है और ये सीरीज आगे जाकर कंटिन्यू हो जाती है और एट the end क्या बन जाएगा आपका मादा युग्मकोद्भिद भ्रूण कोश। फिर क्या बोल सकते हैं, एक परिपक्व मादा युग्मकोद्भिद का नामांकित चित्र बनाओ या भ्रूण कोश का नामांकित चित्र बनाओ, दोनों एक ही होते हैं। क्लियर है? तो ये वाला डायग्राम बनाना है। अगर आप साइड में अगुणित लिखोगे, द्विगुणित लिखोगे तो एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ बच्चे को आता है। फिर परागकण के अंकुरण का डायग्राम, तो ये रहा वो डायग्राम। क्लियर? I hope आप सभी लोगों को सारे डायग्राम अच्छे से समझ में आए होंगे। कैसे बनाना है बेटा, एक बार में कुछ नहीं आता है, प्रैक्टिस करोगे तभी आएगा। मैं बता रही हूँ ना, 3 से 4 बार प्रैक्टिस करनी है बस आपको, और फिर कुछ नहीं करना है, अभी कर लेना, फिर साल के एंड में आपको वापस कभी प्रैक्टिस भी नहीं करनी पड़ेगी, मतलब सीधा आप एग्जाम में बना सकते हो। ठीक है, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। I hope आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you.